राजधानी राची के धुरुवा इस्तित JCA के स्टेडियम में इंडिया और इंगलेंड के टेस्स सिरीज का चौथा मैच खिला जा रहा है और जिस स्टेडियम में ये मैच हो रहा है यानि कि जैसेक के स्टेडियम में उसे बनाने में पूर IPS और अध्यक्ष अमिताब चौधरी का अहम रोल रहा है जो कि खुध कॉइंटर से टिकर्ट खरीदे हैं मैच देखा है और हमेसा एक जो है कॉंफिस वेरर को लेकर हम उनसे बात कर लेते हैं आपने कल टिकेट काउंटर से खरीदा देखा, मेरा जो सवाल है, क्या जितने भी मेंबर्स रहते हैं या फिर एक्स मेंबर्स रहते हैं, उसके लिए पासेस आते हैं क्या, कुछ एक्स्टर अडवांटेज मिलते हैं क्या? नियम जो है, जहां तक मेरी जानकरिया और लगबख सही होगी, कि हर मेंबर को दो पासेस का अधिकार होता है, मेरे परिवार में एक मेंबर्स रहे नहीं हैं, नहीं हम किसी से मांगेंगे सर, तो नहीं पास नहीं आया, नहीं हमने मांगा अधिकार एक बात होती है, और किसी चीज का दुर प्योग करना दूसरी बात होती है, तो अधिकार तक अगर सीमेत रहे बात तो ठीक है, जो कानून में लिखा है, जो बाइलोज में लिखा है, जो असोसियेशन के बाइलोज होता है, जो उसके नियम कानून होता है, उसमें जो लिखा है वो तो उचेत है लेकिन उससे बहुत अधिक मेरे हिसाब से गरबड़ी हुई है जब मैं कल स्टेडियम गया मुझे बस पात्सों रुपे का टिकेट उपलब था पात्सों बारसवा में कुछ खास अंतर नहीं मैं बारसव की भी टिकेट ले सकता था लेकिन वो संट ही नहीं था जब मैं गया मैंने देखा जो बारस का स्टेंड था वह तो सट्सक्राइशाथ खाली था बाटे काला बजारी भी हो रही है और राजनेते कारणों के लिए टिकेट बाटे जा रहे हैं और उनको संद्रक्षन देने के लिए वरिष्ट अधिकारियों को भी समयलित कर लिया गया है या वो खुद अपने आप से अपस्वता समयलित हो चुके हैं इसमें पासस के लिए अपरोच करना यह तो कर्टसी हुई कर्टसी चोड़िये यह तो मेरी मेरी पुष्टैनी जमीन है दरभंगा मदुमनी चार ब्लॉक में चार ब्लॉक में जमीन है काफी बड़ी एस्टेट थी लैंड सीलिंग होने के बाद भी बिहार में काफी बड़ी एस्टेट थी उसकी हमने सरी दुरवा थाना में एक इनके अगेंस केस्ट भी रेजिस्टर करवाया है वो अनुसंधान उसमें चल रहा है अभी और यदि अनुसंधान ठीक से नहीं हो अगर यह मैनेज करने की कोशिच कर रहे हैं तो और भी एजनसीज हैं सिर्फ जारकन पुलीस एक एजनसी नही हैं ऐसे कई नाम हैं जिनके कुर्बान कारण यह स्टेडियम खड़ी हो सकी उन सब लोगों को दरकिनार कर दिया गया है और जो नए लोग हैं पिछले पाच्छे सालों में उन्होंने एक तरीके से महां कब्जा कायम कर लिया है और मेरे फादर को जहना उनकी चापलूसी कर हैं उसका हम साध्रियम जो है आपके पापके नाम पर डिडीकेटर हैं अमिताब चौदरी पैबिलियन उसके लिए भी नहीं यह तो होना चाहिए एक तो किम सिर्म देना चाहिए और न तो सही चाहिए तो बहुत कुछ सब्पन तो ये भी चाहिए कि आप किसी की पुश्ट जाके जीविका खुजिये बतोर प्रफेशनल, जर्नलिस्ट बनिये, डॉक्टर बनिये, कुछ और बनिये, कारुबार खोलिये, तो वो तो कर नहीं सकते, तो इसलिए पैरसाइट की तरह, पैरसाइट होता है ना सर, जो एक लिविंग और ऑगनिजम पे आके कोई ऐसे ऑगनि रिष्टदारों को बना रहे हैं, कि इनका ये जो कब्जा है, जो मेवा यह ले रहे हैं, ये और भी चलता रहे हैं, लेकिन अभी भी अधिकतर मेंबर, यानी की 80% मेंबर ऐसे हैं, जो इनलोगों की सच्चाई जानते हैं, जो ये भली बाती जाते हैं कि किनके कुरबानियो फिर लोग के कारेंद्यर के सित्डीम खड़ा हो सका। और कौन स्विवरू से हैं और जो क्रिकिटर्स को लाना चाहते हैं। मूल से सर क्रिकिट प्रशाअसन क्रिकिटरों के हाथ में होना चाही है। मेरे फादर भी थे, वो खुद क्रिकेटर रहे थे, YPS अफसर थे, उससे पहले वो क्रिकेटर भी थे, ये लोग जो फिलाल है, इनको आप गेंद पकड़ा दें, लेधर बॉल, वो उसमें सीम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, बैट कैसे पकड़ते हैं, बैट का ग्रिप चा आठाट, नौनो साल सर्फ कर चुके थे, वो इनलिजबल हो गए, वो अब लड़ नहीं सकते थे, चुनाब तो ये लोग हैं, ये तमाम लोग उस वक्त आए, इससे पहले इनका कोई वजूद था नहीं, क्या कुछ बदलाव चाहिए, सबसे पहला बदलाव तुम ये लोग सरे, वागरी क्रिकेट को जानते हैं, वो जानते हैं क्रिकेट में क्या चुनाओतिया हैं, या उन लोगों के हाथ में होना चाहिए, जिन्हों ने 2005 से लेक्या, 2004 से लेके, 2013-2014 तक वहाँ पर अपना योगदान दिया, जिसके कारण ये स्टेडियम घड़ा हो सका, ये परिचतों को पूछा जाए हमारा जो मैं मकसद ये था कि जो J.C.A. Cricket Stadium बना है चिनका महथपूर रोल रहा है उसमें कहीं नहीं कहें पूछा जाए और हम बात कर रहे हैं मिताब चौदरी की जिनका अहम रोल रहा है J.C.A. Cricket Stadium बनाने में और एक पैबिलियन उनके नाम पर देडिकेटेड भी है लेकिन उनके फैमिली को अप्रोच भी नहीं किया गया है एक पी पास उन्हें नहीं मिला है उनके जो बेटे हैं अभी सेक चोधरी खुद उन्होंने कॉंटर से टिकट खईदा और जाकर मैच देखा तो कहिना का एक मैसेज देने की कोशिज भी की गई थी कि अगर जेसी प्र बड़ी चल रही है इनका रोप है वो गड़ बड़िया जो है दूर होनी चाहिए और इन्होंने कंप्लेन भी किया है जिसकी जाच अभी चल रही है और सीधी रोप से कहना है कि जितने भी ओफिस बेरर हैं उसमें पूर्व क्रिक्रेटर जो हैं वो आने वाले समय में दिख खायदे निउस बाइस को प्ले कामरा पिसन तापस के साथ निरज कमार राची